हेलो दोस्तों मैं दीपी का स्वागत करती हूँ आपका अपने यूटूग चैनल में दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं नीम्बू के बादे में प्राचीन समय से नीम्बू अपने गुनों और स्वास्थे लाप के कारण बहुत ही परसेद है इसमें बहुत से एंटी ओफिडन और एंटी प्योमर उनके सासा विटामिन और खनी भी अच्छी मातरा में पाई जाते हैं यहाँ एक मौसमी फद है जिसे विशेश रूप से गर्मियों में उपयोग किया जाता है यहाँ हमारे स्वास्थे के लिए बहुत उपयोगी होता है निम्बू का उपयोग करके हम हेदे रोग, लीवर की समस्या, बलड प्रेशर आदी को रोग सकते हैं निम्बू आयुवेद उप्चार पतेती में प्राचीन समय से अपना हैस्तपून योगदान देते आ रहे हैं निम्बू में बहुत कम मात्रा में वसा और प्रोटीन होता है इसमें मुख्यरूप से कार्वस और पानी होता है निम्बू के स्वास्तेला इसके कई पूस्टिक तत्वों के कारण होते हैं निम्बू में विटामिन सी अच्छी मात्रा में होता है और इसमें विटामिन B, पोटीशियम, जिंग, मैगनीशियम की थोड़ी मात्रा होती है लोग निम्बू के फलों के रस और पानी को मिला कर निम्बू पानी बनाने के लिए इस्तमाद करते हैं कई लोग इसका इस्तमाद कपड़े धुने के एजन्ट के रूप में भी करते हैं क्योंकि इसमें दाव भटाने की छम्ता होती है इसकी खुस्बू मच्चरों को भी दूर कर सकती है जबकि जैतुन के तेल के साथ निम्बू के रस को पीने से पिताशे के पत्री से काला पाने में मदद मिलती है यहाँ अपने और सरीय गुनों के लिए भी काफी जाना जाता है और कई अलग-अलग तरीकों से उप्योग किया जाता है एक अध्यान से पता चला है निम्बू का पानी सूजन समंदी पॉली अर्थराइब और गठिया से भी सुरक्षा पसाल करता है निम्बू में विटामिन C, विटामिन B6, विटामिन E, फॉलेट, नियासिन, थाइमीन, कॉपर, कैलसियम, आईरन, मैगनीशियम, पोटेशियम, जीन, फास्वोरस जैसे तत्वो उपस्थित कोते हैं निम्बू कॉपयो आपके वजन को कम करने के साथ साथ कई परकार के सरीर को स्वस्थे लाव दिलाता है तो चलिए जाते हैं निम्बू के कुछ फाइदे के बावे में दोस्तों यह खराब गले, कब्च, किड्नी और मसुरों की समस्या से राहत कहुँचाता है साथ ही ब्लड प्रेशर और तनाग को कम करता है स्वच्चा को स्वस्थर बनाने के साथ ही लीवर के लिए भी यह बहतर होता है निम्बू पानी में मौझूद निम्बू का रस हाइट्रोख्लोरिक एसिल और पित सिक्रेशन के प्रोडक्शन में ब्रीधी करता है जो पाचन के लिए आवश्यक है साथ ही यह है ऐसीडिटी और गठिया के खत्रे को भी कब करता है निम्बू पानी का स्वास्ते पे पढ़ने वाला सबसे महत्पून फाइदा है इसका किट्नी स्टोन से राहत पुप जाना मुख्य रूप से किट्नी स्टोन सरीर में बिना किसी परिशानी के निकल जाता है निम्बू पानी पीने से सरीर को री हाइब्रेट होने में मदद मिलती है और यह है यूरीन को पतला रखने में मदद करता है साथ ही यह किड़नी स्टोन बनने से किसी भी तरह के खत्रे को कम करता है निम्बु पानी, हाई सुगर वाले जूस वर ड्रिंक का बहतर विकल्प माना जाता है खास्तों से उनके लिए जो डाइबरेटीस के मरींज है या वजन कम करना चाहते हैं यह सुगर को गंभी तर तक पहुचाए गिना सरीर को रिहाइडरेट वा एनरजाइज करता है आप कैंसर के खत्रे को कम करने के लिए निम्बु का अपयोग कर सकते हैं निम्बु में कई फ्लेवोनॉइड अच्छी मात्रा में उपलत होते हैं जो कैंसर को रोखने में लाबकारी होते हैं निम्बु में लगभग 22 परकार के एंटीबैक्ट्रियर रिटक होते हैं जो ट्यूमर के विकास को रोखने में सक्षम होते हैं निम्बू इस्तन कैंसर सही कई पकार के कैंसर के जोखियूं को कम करने में मदद करता है दोस्तों निम्बू का रज स्वसन समस्या और सांस की समस्या से राहत देता है जैसे कि अस्तमा के दोरे से पेड़ित वैक्ति को सांथ करने की स्वंता इसमें विटामिन C होने के कारूँ यह अधिक समय तक स्वसंद तकलीट को कम करने में सहायख होता है किन लोगों को दिल की समस्या होती है उन्हें निम्बू का रस पीना फाइदे मन होता है क्योंकि निम्बू में पोटेश्यम पाया जाता है यह सरील के उच्छ रख्तचाप को और चक्कराना आदी के लिए फाइदे मन होता है क्योंकि यह मन और शरील दोनों के लिए सांथी परदान करता है यदि हम कभी गलती से जल जाते हैं और निशान बन जाता है तो निम्बू उस निशान को कम करने के लिए भी सहाया उपर है अगर आपको कब्ज की समस्या है तो निम्बू आपके लिए बेहर फाज़े मन है परती दिन सुबह गरम निम्बू पानी पीएं और पूरे दिन कभी की समस्या से दुबू रहें निम्बू पानी बायो फ्लेवो नौर्ड, विटामिन C और फाइको उन्ट्रियंस का धक्तर सुरोग है जो सरीटी परती रोधक शम्ता की शक्ति बढ़ाने में मदद करता है इसमें मौजू आवश्यक विटामिन्स और मिल्वल के कारणिया सरीव में अनर्जी वेवर को बढ़ाने में मदद करता है हर सुबर सहथ के साथ जुनगोना निम्बू पानी पीने है अतिरिक्त वजन असानी से कम किया जा सकता है निम्बू पानी में मसूरों से संबंदी समस्या से रहात मिलती है निम्बू पानी में एक चुटकी नमक बिलाकर पीने से काफी फाइदा मिलता है निम्बू पानी का एक और फाइदा यह है कि इसमें ब्लड प्रेशर को कम करने के गुण के साथ की तनाव, डिप्रेशन और अफसाथ कम करने के गुण पारे जाते हैं निम्बू पानी पीने से तुरंत ही आपको आराम का नुधर होगा नीमित रूप से नीम्बू पानी पीने से त्वचा जवा नजर आती है नीम्बू एंटी ओक्सिडेंट खुनों से भरपूर होता है जाने माने एंटी एजिंग गुनों वाला नीम्बू और दूसरे एंटी ओक्सिडेंट से भरपूर खाते पदा आजकर अत्तिधिक बसंद किये जा रहे हैं पत्री के लिए तो नीम्बू राम मानों सदी है एक गिलास पानी में एक नीम्बू की चोड़कर सेंदा नमख मिलाकर सुबर शाम दो बास रोज एक महिनी तक पीने से पत्री पिखलकर निकल जाती है आपके नाखुन पर रोज नीम्बू रगड़े रस सूप जाने पर पानी से धोए इससे नाखुनों का रंच साफ हो जाता है और आपके नाखुन चमक उपते हैं एक निम्बू के रस में तीन चमक चीनी, दो चमक पानी मिलाकर गोल को बालों की जड़ों पर लगाए एक घंटे बाद पानी से सिर्कों अच्छे से धोड़े इससे बालों की रूसी दूर हो जाएगी और बालों का जढ़ना भी बंद हो जाएगा एक छोटा कप खीरे करस में चार चमक बेशन, चार चमक दही और आधा निम्बू करस अच्छी तरीके से मिलाकर चाहरे और हाथ पैर पर लेप लगाकर आधे मिल्टे बाद धोले ऐसा करने से आपको ओईली दोचा से निखा लुए लेगी एनीमिया एक गंभीर रक्त विकार है जो सरीर में लाल रक्त कोशिकाओं की कमी से होता है लाल रक्त कोशिकाओं की निर्वान में आईरल महत्पून भूमी का निभाता है जिसकी पूर्ती निम्बू के सेवन से की जा सकती है निम्बू एक street fall है जो आयल से भरपूर होता है निम्बू में vitamin C होता है vitamin C anti-inflammatory उनसे समरिध होता है जो मुहासो जैसी स्वच्य समंधी परिशानी को दूर कर सकता है सरीर के बजन और अकार्म बदलाव के कारण नजर आने वाले stress marks आपको परिशान कर सकते हैं इन्हें दूर करने के लिए आप निम्बू का अपयोग कर सकते हैं निम्बू vitamin C से सम्रिध होता है जो तुचा में collagen को बढ़ाकर stress marks को दूर करने का काम करता है इसमें कोई शक नहीं है कि निम्बू बुनकारी फल है लेकिन इसके कुछ दूस्परवाब भी है किसी भी चीज को बहुत जगा उपयोग आपको हानी पहुचा सकती है तो चलिए जानते हैं निम्बू के कुछ साइड़ सकत के बारे में निम्बू में citric acid की मातरा जागा होती है इसलिए निम्बू का अधिक 7 दातों को नुफसान पहुचा सकता है निम्बू में मौजूद citric acid सम्वेधन सिल्ख तचा के लिए अलर्जी का कारण दो सकता है निम्बू विटामीन C का बड़ा स्रू होता है और विटामीन C का अधिक 7 दस्त मतली पेट में आठन समस्या का कारण दो सकता है पैर के जोडों में दर्द, गले में टॉंसील, पेट में घाओ के रोगी को निम्बू नहीं देना चाहिए निम्बू में strict acid के अलावा ऑक्सलेट की भी प्रयाक्त मात्रा होती है निम्बू पानी का ज्यादा सेवन करने से crystal के रूप में सरीर में जमा हो सकता है जिससे kidney stone होने का खत्रा बर सकता है बहुत अधिक निम्बू पानी पीने से हट्टियां कमजोर हो जाती है निम्बू में अमलियता होती है जिसकी वज़े से हट्टि पे पर्तिकूल परहाब पड़ता है ऐसे में कोशिश करें कि निम्बू पानी का सेवन मियंत्रित मात्रा में करें अगर आपको पहले से ही गैस की समस्या है तो निम्बू पानी का सेवन आपके लिए नुकसान दायग हो सकता है निम्बू पानी पीने से एसिडिटी या गैस की समस्या बढ़ सकती है जिसका असर पाचन गिरिया पर भी पढ़ता है तो देखा आपने निम्बू का खिलका, रस, बीज और पत्ते सभी कितने सारे औसदिये गुनों को समेटे रहती हैं तो आप इन नुक्सों को आज़ाएं अगर आप इस वीडियो में बताई गई किसी भी सारे दिक समस्या से पीडित हैं तो निम्बू के बताये गए उपाये कर सकती हैं निम्बू विविन और सदिये गुनों से भरबूर खाते पदार्थ है जो आपको जद स्वास्ते लाव देने का थाम करता है इसके निमित उपियोक के दोरान अगर आप कुछ दुस्परभाव नजर आती हैं तो घबराये नहीं और डॉक्टर से संपत करें आसा है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा निम्बू के यह नुक से आपके लिए कितने कारगार हैं हमें नीचे कमेंट बॉक्स में बताना ना भूले साथी अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और सस्क्राइब कीजिए साथी बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करें ताकि मेरे आने वाली वीडियो की अपडेट सबसे पहले आप तक पहुँँ सकें तब तक के लिए धन्यवाद